नमस्कार, Bihari news में आपका स्वागत है। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे बिहार में कंपनियों को लेकर, बिहार में उद्योग धंधों को लेकर। बिहार में पिछले कुछ सालों से उद्योग को लेकर कई तरह की बातें कही जा रही है। दरअसल बिहार में कई कंपनियां निवेश करने आ रही है। बिहार में कई कंपनियां निवेश करने के लिए दिलचस्पी दिखानी शुरू कर दी है। देश की नामचीन कंपनियां हिन्दुस्तान यूनिलीवर ने बिहार में 500 करोड़ रुपए निवेश करने की बात कही है। बता दें कि बिहार में अडानी समूह के बाद हिन्दुस्तान यूनिलीवर जैसी कंपनियों ने बिहार में निवेश करने का मन बनाया है। आपको बता दें कि पिछले दिनों कोलकाता में निवेश मीट में देश की दो बड़ी कंपनियों ने बिहार में निवेश करने की सहमति जताई, जिसमें से केवेटर्स एग्रो ने 600 करोड़ रुपया और JIS group ने 300 करोड़ रुपए का निवेश करने का मन बनाया है। आपको बता दें कि बिहार में वर्तमान में ITC और पेप्सी जैसी बड़ी कंपनियां निवेश कर रही है। ऐसे में अब उम्मीद की जा रही है कि आने वाले दिनों में बिहार में देश की और भी बड़ी कंपनियां निवेश करेगी और बिहार में रोजगार के नए नए अवसर उत्पन्न होंगे, पैदा होंगे और लोगों को रोजगार मिलेगा। आपको बता दें कि देश की कई बड़ी कंपनियों के प्रतिनिधि का बिहार में दौरा हो चुका है। इन प्रतिनिधियों के द्वारा मुजफ्फरपुर के मोतीपुर चीनी मिल का दौरा उन्होंने इस दौरान किया है। फिर प्रदेश के दूसरी ओर भी औद्योगिक स्थल हैं जहां पर इनका जो है रोजगार को लेकर वहां पे दौरा हुआ है, ताकि वो अपनी industry को वहां पे विकसित कर सके। आपको बता दें कि प्रदेश में ITC पहले से ही निवेश कर रही है और इन दिनों वह प्रदेश में ही अपना विस्तार भी करने वाली है। यानी कि ये तय है कि पहले ITC ने यहाँ उद्योग लगाया और अब प्रदेश के दूसरे हिस्से में वो अपना industry बढ़ा रही है। इसी तरह से ब्रिटानिया को प्रदेश में ज़मीन का आवंटन कर दिया गया है। आपको जानकर अच्छा लगेगा कि ब्रिटानिया ने 700 करोड़ रुपए का निवेश करने का मन बनाया है। आपको बता दें कि इस कंपनी ने बिहटा में बियाडा की 15 एकड़ ज़मीन का आवंटन करवाया है। यह पूरा इलाका सिकंदरपुर औद्योगिक क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। कोलकाता में निवेश मीट से पहले दिल्ली में निवेश के लिए मीट हुआ, इसमें कि HUL और अडानी ग्रुप की तरफ से बिहार में निवेश करने की बात कही गई। साथ ही साथ HUL company के अधिकारी बिहार में अधिकारियों से मुलाकात कर चुके हैं। बता दें कि HUL company Bihar में साबुन, तेल व इसी तरह के दूसरे प्रोडक्ट के साथ साथ फूड प्रोसेसिंग यूनिट लगाएगी। अगर हम बिहार में उद्योग को बढ़ावा देने के लिए कई कंपनियों की तरफ से निवेश का प्रस्ताव भी मिल रहा है। पिछले साल बिहार सरकार के द्वारा इथेनॉल नीति बनाई गई थी, जिसके बाद से बिहार में 30 से ज़्यादा कंपनियां निवेश करने के लिए आगे आई है, जिसमें कि पूर्णिया के एक प्लांट में इथेनॉल का उत्पादन भी शुरू कर लिया गया है। साथ ही साथ प्रदेश के कई ऐसे जिले हैं जहां पे इथेनॉल उत्पादन अंतिम चरण में पहुंच गया है। आपको बता दें कि बिहार सरकार को इथेनॉल से ज़्यादा उम्मीद है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की महत्वाकांक्षी योजनाओं में से एक माना जाता है। शाहनवाज हुसैन के बिहार उद्योग मंत्री बनने के बाद बिहार में उद्योग को बढ़ावा दिलाने में एक सकारात्मक प्रयास के रूप में देखा जा रहा है। लगातार उद्योग को लेकर, बिहार में उद्योग को लेकर शाहनवाज हुसैन की लगातार तारीफ की जा रही है। सीएम नीतीश कुमार ने भी पिछले दिनों शाहनवाज हुसैन का पीठ थपथपाया और कहा सब आपके ही सहयोग से, आपके ही उम्मीद से आगे बिहार उद्योग के क्षेत्र में बढ़ रहा है। तो एक तरह से कहें कि बिहार में अब जो है रोज़गार को लेकर जो समस्याएं, पलायन को लेकर जो समस्याएं लगातार उठती रही थी, उसमें कमी देखने को मिलेगी, क्योंकि कई बड़ी कंपनियों ने जो है बिहार में निवेश करने का मन बनाया है। कई कंपनियों का यहाँ पे निवेश हो चुका है और उनका उत्पादन भी शुरू हो गया है। ऐसे में अब देखना है कि बिहार में पलायन की जैसी समस्या को बिहार सरकार, खास करके उद्योग विभाग, कैसे रोज़गार से दूर करेगा, कैसे लोगों को रोज़गार देगा, ताकि यहाँ के लोगों को पलायन की समस्या जो है, लंबे समय से पलायन की समस्या जो रही है, उससे लोगों को निजात मिल सके। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।